चलिए यात्रा से अलग karnataka की एक खबर आपको बता दें जो आपको हैरान कर सकती है। karnataka high court के judge hp sandesh ने गंभीर आरोप लगाए हैं। सनसनीखेज उन्होंने आरोप लगाया है। जज ने दावा किया है कि भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो यानी ACB के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक को फटकार लगाने के कारण उन्हें तबादला करने की धमकी दी गई, यानी उनका ट्रांसफर कर दिया जाएगा, ऐसी धमकी उन्हें दी गई। ये बयान उस वक्त सामने आया, आपको बता दें, जब जज रिश्वतखोरी के आरोपी बेंगलुरु के पूर्व शहरी तहसीलदार की जमानत याचिका पर सुनवाई कर रहे थे। तहसीलदार ने दावा किया कि वो तत्कालीन बेंगलुरु शहरी डीसी जे मंजुनाथ के निर्देशों का महज पालन कर रहे थे, जिन्हें बाद में ACB ने गिरफ्तार किया। सुनवाई के दौरान जस्टिस संदेश ने कुछ दस्तावेज मुहैया कराने में नाकाम रहने के लिए ACB की आलोचना की थी। और हमारे सहयोगी इमरान इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ गए इस पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए। इमरान, निश्चित तौर पर न्यायपालिका जिस पर सबका भरोसा होता है, सब अपनी जो समस्या होती है वहां लेकर जाते हैं, एक जज का इस तरीके से सनसनीखेज खुलासा करना निश्चित तौर पर किसी भी देश के लिए उचित लहजे से नहीं देखा जा सकता।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि किसी भी लहजे से ये उचित नहीं है। और जिस तरह से ब-, पब्लिक का भरोसा होता है कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं जो क-, गवर्नमेंट में, चाहे वो ACB हो या कोर्ट हो या और कोई इंस्टीट्यूशन, उस पर ये, अ, भरोसा होता है कि वो न्याय पक्ष उस अपना स-, ये करेंगे, उन पर अप्रोच कर सकते हैं। लेकिन जब जज ने कहा कि जो केस में जब उन्होंने जानकारी की तो काफ़ी करप्शन के एलिगेशंस लगे और उन्होंने कहा कि ये कैंसर एक फोर्थ स्टेज तक पहुँचने तक पहुँच गया है और इसके, इसके खिलाफ वो मुहिम चलाएंगे और उसको अगर उनकी उस, इसके, इसके बदले उनको अगर अपनी, अ, जज की कुर्सी भी जानी पड़े तो उनसे कोई परवाह नहीं है। उन्होंने कहते हुए कहा कि उन्होंने अपनी पूरे जज के पूरे कार्यकाल में अभी तक चार अपनी खुद अपने, अ, प्रॉपर्टी बेची है, लेकिन इसका कहते हुए कि उन्होंने कोई संप-, अवैध संपत्ति उन्होंने नहीं ली है और वो करप्शन के खिलाफ क्रूसेडर हैं और ज-, चाहे कितनी भी उनसे धमकी आए वो पीछे हटने वाले नहीं हैं। उन्होंने कहा कि मैं इस, इस पूरे तय तक जाऊंगा और खासकर Anti-Corruption Bureau Karnataka की जो है, अ, उस पर काफ़ी सीना तानते हुए कहा कि मैं इस जो भी ऑफिसर्स उन्होंने थे और जो भी इन्वॉल्व थे करप्ट लोग, उनकी पूरी तहकीकात होगी और karnataka गवर्नमेंट को भी उन्होंने पुल किया कि, कि इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने कहा कि इस, इस कार्रवाई को लेते हुए उनको धमकी भी दी गई थी क्योंकि जज के पद से उनको निकाला जाएगा। वो, उन्होंने कहा कि इसकी वो परवाह नहीं करते और अपना जो क्रूसेड है, कैंसर है जो करप्शन का, सोसाइटी से निकालने में वो अपनी जितनी मेहनत हो सके वो करेंगे। कहा कि ये अगर ये कैंसर सर से ऊपर चला गया तो पूरे समाज को खा देगा।
जी, जी। जी बिल्कुल इमरान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए।